बारती शेयर बाजार में बुद्वार 3 जनवरी को निवेशकों को 7000 करोड का घाटा हुआ सेंसेक्स और निफ्टी लगातार दूसरे दिन गिरावट के साथ बंद हुए ग्लोबल भूराजनेतिक संकट बढ़ने के आशंका से निवेशक लगातार बाजार से पैसे निकाल रहे हैं कमज़र ग्लोबल संकेतों से भी बाजार का सेंटिमेंट बिगड़ा है हाला कि अबिकवाली लार्ज केप शेरों और कुछ बड़े सेक्टर्स तक ही सीमित दिख रही है प्रोडर मार्केट में बुद्वार को भी तेजी रही और बिएसी के मिट केप इंडेक्स 0.2.2 और स्मॉल केप इंडेक्स 0.3.2 की बढ़त के साथ बंद हुए आज के कारोबार में सबसे जादा गिरावट मैटल, आईटी और कमोडिटी शेरों में दिखी जो गलोबल कारणों से जादा प्रभावित रहते हैं दूसरी तरफ रियालिटी, पावर, यूटिलिटी और टेली कम्मुनुकेशन के शेरों में आज तेजी रही कारोबार के अंत में BSC का 30 शेरो वाल इंडेक्स सेंसेक्स 535.88 अंकी या 0.75 फीजदी की गिरावट के साथ 71,356.60 अंक पर बंद हुआ वही NSC का 50 शेरो वाल इंडेक्स निफ्टी 148.45 अंकी या 0.69 फीजदी की लुड़क कर 21,517.35 के स्तर पर बंद हुआ BSC में लिस्टिट कंपनियों का कुल मार्केट कैपिटलाइजेशन 3 जनवरी को बढ़तर 365.111 लाग करोड रुपे पर पहुँच गया जो इसके पिछले कारोबारे दिन यानि मंगलवार 2 जनवरी को 365.111 लाग करोड रुपे था इस तरह BSC में लिस्टिट कंपनियों का मार्केट कैप करीब 7,000 करोड रुपे घटा है 4 जनवरी को कैसी रह सकती है बाजार की चाल LKP Securities के Senior Technical Analyst रुपकडे का कहना है कि Nifty 21,650 के सपोर्ट लेवल के नीचे आ चुका है और ये 21,500 की तरफ खिजग गया क्योंकि इसने अपना सपोर्ट लेवल तोड़ दिया है तो इससे सेंटिमेट कमजोर होने के संकेत मिल रहे है ऐसे में अब अगर आने वाले कारोबारी दिनों में ये 21,500 के नीचे आता है तो इससे नेगटिव सेंटिमेट बढ़ेगा जब तक 21,650 के नीचे बना हुआ है सेल ओन राइज यानि मार्किट बढ़ने पर सेल पोजिशन लेने की स्ट्रेटेजी अपना है वही रैलीगेर ब्रोकिंग के सीनियर वाइस प्रेजिडेंट और टेकनिकल रिसर्ज अजीत मिश्रा का कहना है कि बैंकिंग और आइटी जैसे दो एहम सेक्टर में कमजोरी के बावजूर मार्किट में करेक्शन हैल्दी है ऐसे में जब तक निफ्टी काई की सजार 200 लेवल बना रहता है ट्रेडर्स को गिरावट पर खरीदारी की स्ट्रेजी अपनानी चाहिए फार्मा और एफम सीजी जैसे डिफेंसिव सेक्टर्स की बात करें तो ये आकर्शक दिख रहे हैं ट्रेडर्स को फिलहाल आकरामक तरीके से लॉंग पोजिशन लेने से बचना चाहिए वहीं महता एक्क्यूटी के रिसर्च सीनियर वाइस प्रेजिडेंट प्रशान तापसे का कहना है कि वैश्वी किस्तर पर कमजोर संकेत के चलते आज लगातार दूसरे कारोबारी सत्र में मुनाफ़ा वसूली का दबाव रहा निवेशक गुरवार को होने वाली अमेरिकी फेडरल ओपन मार्केट केमेटी यानि यूएस फो एमसी की बैठक से पहले साफदानी बरत रहे हैं और शेरों में होल्डिंग अटा रहे हैं आइटी और मेटल शेरों में दबाव दिखा तो पावर रियालिटी और तेल और गैस शेरों में खरीदारी का रुजहान दिखा पिछले कुछ हफते से मार्केट में जोरदार तेजी थी तो शेरों का वैलुएशन महंगा हो गया और निवेशकों ने शेर बेच कर इस मोके को बुनाया आगे की बात करें तो अगले वितवर्ष 2024 से 2025 के बजट पेश होने की तारीक नस्दीक के चलते नियर से लेकर मीडियम टर्म में मार्केट में नेगेटिव रुजहान के साथ अस्थिर्था दिख सकती है झाल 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 झाल